हेलो दोस्तों, stay healthy with Deepika में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे kalakand. ये इतना सॉफ्ट और इतना यमी बनता है कि आप बाज़ार वाला kalakand लाना बिल्कुल भूल जाओगे। आप एक बार इसको बनाकर ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत ही डिलीशियस बनता है और सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स लगते हैं इसमें, दूध और चीनी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। इसको उफान आने तक उबालेंगे पहले। और दूसरे पैन में मैंने लिया है आधा किलो दूध, ये भी फुल क्रीम लिया है। अब हम वाइट, आप कोई भी विनेगर ले सकते हो, मैंने वाइट विनेगर लिया है और पूरा एक चम्मच लिया है। मैंने इसमें तीन चम्मच पानी ऐड किया है, आप अपने अंदाजे से भी कर सकते हैं। और धीरे-धीरे इसमें चलाते हुए डालेंगे ताकि हमारी जो kalakand है वो बिल्कुल ही सॉफ्ट बने। विनेगर हमें तभी डालना है जब दूध उबल चुका हो, एक उफान आने के बाद ही डालना है। यहाँ हमारा दूसरे पैन में जो हमने दूध रखा था वो हमने गाढ़ा करना है। गैस का फ्लेम इसका लो रखना है। साइड से अच्छे से उतारते हुए अच्छे से दूध को पकाएंगे ताकि दूध हमारा नीचे लगे नहीं। ये देखिए, ये दूध हमारा धीरे-धीरे फट रहा है। एकदम से दूध हमने नहीं फाड़ना है। आप विनेगर की जगह नींबू भी यूज कर सकते हो। ये देखिए, दूध हमारा फट चुका है। यहाँ हमारी दूसरी कढ़ाई में ये दूध बिल्कुल कम हो चुका है और रबड़ी टाइप बनता जा रहा है। अब इसमें मैं चीनी ऐड करूँगी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ तीन टेबलस्पून ऐड किया है। ज़्यादा चीनी ऐड मत करना क्योंकि दूध उबल के वैसे ही मीठा हो जाता है और ज़्यादा मीठा kalakand भी इतना टेस्टी नहीं लगता। ये देखिए, दूध हमारा फट चुका है। आप चाहो तो किसी कॉटन के कपड़े में दूध और छेने को अलग कर सकते हो, बट मैंने ऐसा नहीं किया है क्योंकि पानी में भी अपने ही गुण होते हैं। मैंने इसको उस रबड़ी में ऐड कर दिया। अब धीरे-धीरे चलाते हुए पकाएंगे। इसे तब तक पकाएंगे जब तक ये पानी इसका बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए।
गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। मैं गारंटी देती हूँ, अगर आप घर पे इस तरह से kalakand बनाएंगे तो मार्केट का kalakand लाना बिल्कुल भूल जाएंगे। ये देखिए, पानी हमारा बिल्कुल सूख चुका है। और इसमें ज़्यादा चीज़ें लगती भी नहीं हैं, घर में ही अवेलेबल होता है दूध और चीनी। बाहर की शॉप से हम लाते हैं, या तो मीठा ज़्यादा मिलेगा या मिलावट का मिलेगा, लेकिन घर पे हमने बिल्कुल प्योर kalakand बनाया है। ये देखिए, बिल्कुल पानी सूख चुका है इसका। अब गैस को बंद कर देंगे। अब कोई भी इस टाइप का हम डब्बा लेंगे। आप चाहो तो प्लेट में भी रख सकते हैं, बट इस टाइप के डब्बे में जो बर्फ़ी की शेप है वो काफ़ी अच्छी आती है। इसे थोड़ा सा नीचे घी लगाकर अच्छे से लगा देंगे और जो हमारा kalakand हमने रेडी किया है वो अच्छे से इसके अंदर जमा देंगे और अच्छी सी शेप दे देंगे। इसे अच्छे से टैप टैप करते हुए जमाएंगे। अब इसके ऊपर हम अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स गार्निश कर सकते हैं, बट मेरे को यहाँ पिस्ता काफ़ी अच्छा लगता है। Kalakand के ऊपर जो पिस्ते का टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा लगता है। थोड़े से मैंने बादाम गार्निश किए हैं। और अब इसे किसी स्पून के साथ अच्छे से प्रेस करेंगे ताकि ड्राई फ्रूट्स इस पे टिके रहें। इसे एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। एक से दो घंटा हो चुका है और अपनी पसंद के अकॉर्डिंग बर्फ़ी की शेप काट सकते हैं। इस तरह हमने जो kalakand बनाया है घर पे सिर्फ दो चीज़ों के साथ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड डिलीशियस बनता है। मार्केट वाले kalakand से काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस बनता है और बहुत ही कम टाइम में ये बनकर रेडी हो चुका है। एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना। Thank you for watching. अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना।